hastinapur की पुरानी गंगा, जिसे आज बूढ़ी गंगा के नाम से जाना जाता है, जिसे पांडवों की गंगा भी कहा जाता है, उसके हालात आज कैसे हो रखे हैं वो अपनी आंखों से इस वीडियो में अभी देख लेना। तो इस वीडियो में आपको दो चीज़ देखने को मिलने वाली है। एक ganga nadi, जो कि आज के टाइम बूढ़ी गंगा के नाम से जानी जाती है, जो hastinapur के पास में बहा करती थी उस टाइम पे जब कौरव और पांडव रहा करते थे। और दूसरी चीज़ है, आपको वह स्थान दिखाने वाला हूँ मैं, Jain Temple, जहाँ से सोने का रथ निकाला जाता है गंगा स्नान के मेले। स्नान का मेला होता है जहाँ पर लाखों श्रद्धालु गंगा स्नान करने आते हैं। वैसे तो गंगा यहाँ से लगभग छः सात किलोमीटर दूर है, जो मेन गंगा है, लेकिन अभी बूढ़ी गंगा हम दर्शन करने वाले हैं। तो यहाँ पर भी काफ़ी लोग आपको देखने को मिलेंगे नवंबर के महीने में, जैसे ही मेला आएगा। अभी गंगा की हालत मैं आपको दिखाने वाला हूँ कैसी है। इसी में लोग स्नान करते हैं, आके पूजा अर्चना करते हैं। तो चलिए, मैं खड़ा हूँ गंगा के पुल पर, जो छोटी सी गंगा अभी बची हुई है। ये देखिए, कुछ ऐसी हालत है गंगा की, आप देख पा रहे होंगे। अभी कुछ दिन के बाद यहाँ पर सफाई भी होने लगेगी, जैसे जैसे अभी मेला आने वाला है नवंबर के महीने में, तो यहाँ पर साफ़ सफाई करके यहाँ पर अच्छा कर दिया जाएगा नहाने के लिए। ये सामने जितना भी आप जल देख रहे हैं, इसी में लोग नहा के जाते हैं और यहाँ पर पूजा अर्चना करते हैं। ये छोटा सा पुल है गंगा का। तो साल भर क्या होता है, जैसे ही मेला ख़त्म हो जाता है फिर यही स्थिति आपको यहाँ पर देखने को मिल जाती है। सफाई तो बेहद होना ज़रूरी होती है, लेकिन यहाँ पर ऐसा कुछ देखने को नहीं मिलता। जब लोग यहाँ पर स्नान करते हैं तो उन्हें इस बात का ध्यान भी रखना चाहिए साफ़ सफाई का, जो बेहद ज़रूरी होता है। यहीं पर देखें आप, पुल के पास में यहाँ पर दुकानें लगाई जाएंगी। अभी साफ़ सफाई यहाँ पर कर दी गई है, लेकिन अभी बाकी अंदर की जो सफाई होनी है वो भी बाकी है। और ये गवर्नमेंट की तरफ से यहाँ पर नगर पंचायत जनपद डस्टबिन रखे होते हैं, तो फिर भी लोग ऐसा करते नहीं हैं, कूड़ा करकट इधर उधर फेंक ही देते हैं, इसमें नहीं डालते। तो इस बात का ध्यान भी रखा जाना चाहिए। तो दोनों तरफ रास्ते के अच्छे से सफाई हो चुकी है। यहीं पर दुकानें लगेंगी, लोग यहीं पर स्नान करेंगे आकर के इस गंगा में। एक बात मैं आपको लगातार बताता रहता हूँ, जैसे ये तीर्थ टेम्पल है, जिसे अष्टापद के नाम से जाना जाता है, जो मैं काफ़ी बार आपको वीडियो में दिखा चुका हूँ। यहाँ पर काफ़ी टूरिस्ट देखने को मिलते हैं रोज़। देखो अभी भी गाड़ी खड़ी हुई है, कुछ स्कूल के बच्चे भी हैं, कुछ अदर टूरिस्ट भी आए हुए हैं। दोस्तों, जैसे ही गंगा स्नान का मेला आएगा तो उसी के समय यहाँ पर एक गोल्डन रथ निकाला जाएगा। उस पर बना होता है सोने का टेम्पल, जो कि रियल नहीं होता, दर्शाया ऐसे ही जाता है। तो इसी टेम्पल से अंदर से निकाला जाता है और फिर वो दूसरी तरफ इधर लेके जाते हैं।
तो कुछ हिस्से आपको hastinapur में ऐसे देखने को मिलेंगे कूड़ा करकट वाले, लेकिन वैसे तो अपना hastinapur काफ़ी खूबसूरत है। सैकड़ों टूरिस्ट रोजाना यहाँ पर आते ही रहते हैं। mahabharat का एक और सबसे प्रमुख स्थान है कुरुक्षेत्र, जहाँ पर हुआ था mahabharat का सबसे बड़ा युद्ध। उसकी वीडियो आपको अपकमिंग डेज में मेरे चैनल पर मिलने वाली है, जहां पर भगवान श्री कृष्ण ने अर्जुन को गीता को विस्तार से समझाया था और जहां पर pitahmah bhism का वध किया गया था। ऐसे ऐसे बहुत प्रमुख स्थान है वहां पर, जिनकी वीडियो आपको चैनल पर मिलेंगी। जो लोग चैनल पर पहली बार आए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक, अपना सपोर्ट बनाए रखना है। मिलता हूँ नई वीडियो में नई व्लॉग के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।